नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग current affairs top 30 series का दूसरा पार्ट देखेंगे। इसके पहले पार्ट वन अपलोड हो चुका है, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्ले लिस्ट में जाएगा, आपको वहां से वीडियो मिल जाएगा। ये आपके आगामी exam UPPCS, RO ARO, GIC और जीडीसी प्रवक्ता, Junior SuperTET और अदर स्टेट एग्जाम के लिए जो है महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला जो प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक द कुलीज ग्रेट वार के लेखक कौन हैं? पुस्तक का नाम है द कुलीज ग्रेट वार, तो आपको बताना है इसके लेखक कौन हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, राधिका सिन्हा के द्वारा ये लिखा गया पुस्तक है द कुलीज ग्रेट वार। और दूसरा प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत का रैंक जो है दसवां है। और अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने मुद्रा नोटों की प्राप्ति, भंडारण और भेजने के लिए किस शहर में एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो आपको बताना है कौन सा सही होगा, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर या फिर कानपुर। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, जयपुर। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई द्वारा मुद्रा में नोटों की प्राप्ति, भंडारण और भेजने के लिए एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित किया जा रहा है राजस्थान के जयपुर में। चौथा क्वेश्चन है, 11 दिसंबर 2020 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस का थीम क्या रहा है? तो आप देख सकते हैं ऑप्शन चार दिया गया है यहाँ पे, आपको बताना है कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, माउंटेन बायोडाइवर्सिटी इस बार का थीम रहा है। यदि पूछा जाए अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया जाता है, तो 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया जाता है और इस बार का थीम था माउंटेन बायोडाइवर्सिटी। पांचवा क्वेश्चन है, मानवता के प्रणेता महर्षि अरविंद नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो यहाँ पे ए ऑप्शन से हो जाएगा, रमेश पोखरियाल निशंक। मानवता के प्रणेता महर्षि अरविंद जो है इनके द्वारा लिखा गया पुस्तक है। और रमेश पोखरियाल निशंक आपको पता होगा ये वर्तमान में जो है मानव विकास संसाधन मंत्री हैं, जिसे अब जो है शिक्षा मंत्रालय बदलकर नाम कर दिया गया नई शिक्षा नीति में। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग ने हाल ही में दिसंबर 2020 के दौरान सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी के लिए किस नाम से एक श्वेत पत्र जारी किया गया?
तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन से हो जाएगा, विजन 2035 के नाम से ये जारी किया गया है एक श्वेत पत्र। किसके द्वारा जारी किया गया है? तो नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है। नीति आयोग यानी कि योजना आयोग के नाम पर जो है नीति आयोग की स्थापना की गई। पहले इसका नाम था योजना आयोग, और नीति आयोग कब पड़ा? तो 1 जनवरी 2015 को जो है नीति आयोग, इसका नाम योजना आयोग का नाम बदल कर किया गया। और योजना आयोग का स्थापना जो हुआ था वह 1950 में किया गया था। अगला जो प्रश्न है आपका, ऊर्जा संरक्षण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन से हो जाएगा, 14 दिसंबर को ऊर्जा संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है। आठवां प्रश्न है, हाल ही में दिसंबर 2020 के दौरान किस राज्य सरकार ने सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं असम है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और त्रिपुरा। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा, असम राज्य सरकार के द्वारा भी हाल ही में सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने का प्रस्ताव को मंजूरी दिया गया है। नौवां प्रश्न है, दिसंबर 2020 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के सबसे बड़े रिन्यूएबल एनर्जी पार्क का शिलान्यास गुजरात के किस जिले में किया गया है? कच्छ में किया गया है, गांधीनगर, अहमदाबाद या सूरत में? तो यहाँ ए ऑप्शन सही हो जाएगा, गुजरात के कच्छ जिले में जो है रिन्यूएबल एनर्जी पार्क का शिलान्यास किया गया किसके द्वारा? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। दसवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने Angara A five heavy lift rocket को लॉन्च किया है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, रूस के द्वारा Angara A five heavy lift rocket launch किया गया है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में ड्रग कंट्रोल ऑपरेशन पर भारत और किस देश के बीच एक द्विपक्षीय बैठक आयोजित की गई है? तो ऑप्शन आप देख सकते हैं, म्यांमार है, रूस है, जापान और चीन। तो यहाँ पे सही जो आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन से हो जाएगा, म्यांमार। भारत और म्यांमार के बीच जो है हाल ही में ड्रग कंट्रोल ऑपरेशन पर बैठक आयोजित की गई। और अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 में भारतीय तटरक्षक बल के बेड़े में किस एक स्वदेशी नौका को शामिल किया गया है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, इंटरसेप्टर सी फोर फाइव फोर जो है इसका नाम है। तेरहवां प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने वर्ष 2023 एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी लगातार दूसरी बार किस राज्य को सौंपे जाने की घोषणा की? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उड़ीसा को। उड़ीसा जो है लगातार दूसरी बार एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा। अगला जो क्वेश्चन है आपका, दिसंबर 2020 में निकोलाई सिउका को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, रोमानिया। अभी हाल ही में निकोलाई सिउ का नाम इनका याद रखिएगा, इनको जो है रोमानिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। और अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 के दौरान जारी मानव विकास सूचकांक में भारत 131वें पायदान पर रहा, जबकि 2019 में इसका रैंक क्या था? तो 2019 का रैंक पूछा गया, यहाँ पे सही जो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। यहाँ पे एक सौ उनतीसवें स्थान पर था वर्ष 2019 में, लेकिन अभी हाल ही में जारी जो किया गया मानव विकास सूचकांक, इसमें भारत 131वें रैंक पर है, याद रखिएगा। और यह यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है, यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा ये जारी किया जाता है मानव विकास सूचकांक। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी मानव विकास सूचकांक में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? अभी तो आप जो है देखें कि भारत का रैंक इसमें जो है इस वर्ष 131वां है, लेकिन पूछा है शीर्ष पर कौन देश है इसमें, तो नॉर्वे जो है शीर्ष स्थान पर है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। सत्रहवां प्रश्न है, पेटा इंडिया ने किस अभिनेता को वर्ष 2020 का हॉटेस्ट वेजिटेरियन सेलिब्रिटी ट्रॉफी से सम्मानित किया है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सोनू सूद को। अठारहवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश को अगले दो ओलंपिक या अगले दो वर्षों के लिए किसी भी विश्व चैंपियनशिप में अपने नाम, ध्वज और राष्ट्रगान का उपयोग करने से प्रतिबंधित कर दिया गया है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, रूस को जो है प्रतिबंधित किया गया है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, आईसीसी ने वर्ष 2022 महिला विश्व कप के लिए कार्यक्रम की घोषणा की, जिसमें पहला मैच खेला जाएगा। तो पहला मैच खेला जाएगा 4 मार्च 2022 को, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। बीसवां क्वेश्चन है, पुस्तक कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान के लेखक कौन है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन दिया गया है, बी सही हो जाएगा, कैलाश सत्यार्थी की पुस्तक का नाम है कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान। इक्कीसवां क्वेश्चन है, आईसीसी महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका या फिर भारत। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, न्यूजीलैंड के द्वारा जो है मेजबानी किया जा रहा है आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का। बाईसवां क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 के दौरान किस राज्य ने बैनरों के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाया है? बैनर या पोस्टरों पर जो है प्रतिबंध लगाया गया है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, नागालैंड के द्वारा जो है ये प्रतिबंध लगाया गया है।
और अगला जो प्रश्न है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति व भूमि संबंधी विवादों को रोकने के लिए एक विशेष अभियान वरासत की शुरुआत की गई है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शुरुआत किया गया है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। चौबीसवां प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष किस तिथि को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है? तो ऑप्शन है 22 दिसंबर, 19 दिसंबर, 20 दिसंबर या फिर 21 दिसंबर। तो यहाँ जो सही हो जाएगा सी ऑप्शन सही हो जाएगा, 20 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। पच्चीसवां प्रश्न है, दिसंबर 2020 के दौरान किस देश ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो यहाँ जो सही हो जाएगा आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, अमेरिका ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है। और छब्बीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है? तो ऑप्शन है आपका भारत, रूस, जापान या फिर चीन। तो डी ऑप्शन से हो जाएगा, चीन ने भी हाल ही में विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है। और सत्ताईसवां क्वेश्चन है, केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस शहर में भारत की पहली उन्नत हाइपरसोनिक विंग टनल परीक्षण सुविधा का उद्घाटन किया है? तो यहाँ जो सही हो जाएगा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, हैदराबाद में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा जो है भारत की पहली उन्नत हाइपरसोनिक विंग टनल परीक्षण सुविधा का उद्घाटन किया गया है हैदराबाद में। अट्ठाईसवां प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महिला और किस राज्य सरकार ने भारत के पहले जेंडर हब की स्थापना के लिए हाथ मिलाया है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, केरल ने। अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महिला और जो है केरल राज्य सरकार ने भारत के पहले जेंडर हब की स्थापना के लिए जो है हाथ मिलाया है। और अगला जो क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है, इस दिवस की शुरुआत कब की गई थी? तो यहाँ आप ऑप्शन देख सकते हैं, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सन 2001 में राष्ट्रीय किसान दिवस मनाने की शुरुआत की गई थी और ये प्रत्येक वर्ष 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। अंतिम क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस देश द्वारा ऐसा कानून बनाया गया कि वहाँ के राष्ट्रपतियों को पद से हटने के बाद भी आजीवन आपराधिक मामलों से बचाएगा? तो ये रूस के द्वारा ऐसा कानून बनाया गया है जो कि वहाँ के राष्ट्रपति के पद से हटने के बाद भी उनको आजीवन जो है आपराधिक मामलों से बचाएगा। दोस्तों जो है ये था आपका आज के current affairs top 30 series का दूसरा पार्ट। तो वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं।
तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।